गौतम गंभीर ने अब पूर्व दिग्गज खिलाड़ी Bishan Singh Bedi और Chetan Chauhan पर निशाना साधा है। जिस समय Navdeep सिंह सैनी ने भारतीय टी बीस टीम में जगह बनाई, गंभीर ने ट्वीट करते हुए लिखा, तुमने गेंदबाजी करने से पहले ही बिशन बेदी और Chetan चौहान को आउट करके दो विकेट ले लिए। यह काफी अनावश्यक और बेकार था। यह लगभग वैसा ही है जैसा कि पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज, केकेआर के कप्तान और अब लोकसभा सांसद गौतम गंभीर के अंदर बहुत गुस्सा है। हर कोई जानता है कि गंभीर ने नवदीप सैनी को दिल्ली लाने और उसे रणजी में तेजी से पहचान दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इसलिए खुशी और खुशी महसूस करने के बजाय उन्होंने भारत को अच्छी गति का गेंदबाज दिलाने में मदद की। सोशल मीडिया शो में क्यों उलझे पड़े हैं? बाद में कुछ इंटरव्यू में बेदी ने सैनी की क्षमता पर सवाल उठाने से मना किया। एक अखबार को दिए इंटरव्यू में उन्होंने कहा, मैं कौन हूँ? मैं डीडीसीए में किसी पोजीशन पर नहीं था। मैं देख रहा हूँ कि सांसद बनने के बाद भी उनमें गौतम गंभीर कोई सुधार नहीं आया है। बच्चा ने शानदार खेल दिखाया, लेकिन मैंने उसे केवल टीवी पर देखा है। इसके अलावा उन्होंने भारत के लिए सिर्फ एक गेम खेला है। हमें कुछ और समय का इंतजार करना चाहिए। Chetan Chauhan ने ट्वीट के जरिए गंभीर पर पलटवार करते हुए कहा, दिल्ली cricket संघ की नियमों के मुताबिक दूसरे राज्यों के क्रिकेटरों के लिए एक साल का कूलिंग पीरियड, इंतजार का समय रखा गया है। इस मामले में प्रतिभा और क्षमता की बात ही नहीं है। खुद को हीरो बनाने के लिए दूसरों को छोटा दिखाने की कोशिश मत करो। गंभीर ने इसके बाद बेदी पर हमला बोलते हुए कहा कि बेदी ने, ने अपने बेटे अंगद को दिल्ली की आगे ग्रुप की टीमों में भेजने की कोशिश की थी। हो सकता है इन सभी पूर्व खिलाड़ियों को मर्यादा का ध्यान रखने की आवश्यकता हो। एक खिलाड़ी के नेशनल टीम में सिलेक्शन पर जश्न मनाने के बजाय सोशल मीडिया पर एक दूसरे पर आरोप लगाए जा रहे हैं।